आपका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तो आज हम बात करेंगे क्रॉफ इंसेक्ट यानि जो फसलों के कीट है उनके देखो आज का जो अपने लेक्चर है यह अग्री कल्चर एंटमोलोजी के इसाब से सबसे इपोर्टन टॉपिक है क्योंकि अपने इसके अंदर जो जो क्रॉफ है उनका अपने डिसकस करेंगे आज के वीडियो में अपने क्या करेंगे जो इंसेक्ट उनको दो केटिगरी में अपने डिवाइड करके चलेंगे एक तो मैजर इंसेक्ट यानि जो मुख्य कीट है और दूसरे है माइनर इंसेक्ट यानि जो कम मात्रा में नु तो जैसे आपको याद होता है, पहले आप major insect पे जाओगे, major insect अगर आपको अच्छे से याद रहते हैं, उसके बाद आप minor insect पर भी ध्यान देंगे. अगर आप major और minor दोनों ही पढ़ते हैं लेकिन आपको ने तो major प्रोपर याद हो रहे हैं ने minor याद हो रहे हैं तो आप सिरफ और सिरफ major पर फोकस कीजिए अगर major आप comparatively याद रख पार रहे हैं तो minor पर भी आपको ध्यान देना जाए क्योशन major से भी आ सकता है minor से भी आ सकता है लेकिन major जो insect है यादि जो मुख्य कीट है उनसे क्योशन ज्यादा आने के chances रहते हैं अब देखो अपने crop wise insect start करने से पहले जो पिछले lecture में अपने बात की थी उन में से कुछ जो important बाते हैं उनको अपने वापस रिवाइज करते हैं जो अपने इस video lecture के अंदर काम आने वाली हैं देखो इसमें सबसे पहले तो अपने बात करें कि complete metamorphosis वाले insect कौन से हैं complete metamorphosis किसमें होती है जिसमें क्या होती है चार स्टेज होती है चार कौन कौन सी एग के बाद वो किसमें बदलता है लारवा के बाद वो प्यूपा में बदलता है और प्यूपा के बाद वो अडल्ट में बदलता है तो जिसमें ये चार स्टेज देखने को मिलती है अपने उ मिलता है तो जिसमें तीन स्टेज देखने को मिलते हैं उसको अपने In complete Metamorphosis देकने को मिलते है उसको In complete Metamorphosis कहते हैं याणि एपुरण रुपांत्रन कहते है और जिसमें And internet यादने एक उसके बाद अपने बात करें लारवा लारवा के अगर मैं बात करूँ अडल्ड की यानि वैस की बात करूँ ये चार अवस्ताइन देखने को मिलती है उसको अपने complete metamorphosis या फिर अपने उसको पुर्ण रुपांतरन कहा जाता है तो आगे जो भी insect पाएंगे जिस भी category के अंदर आएंगे तो उन में से कई बार सीधा सा ये प प्लियाज है और मोस्कुट्यों है इनके अंदर complete metamorphosis देखने को मिलता है और अगर मैं बात करूँ बंग्स है ग्रास ओपर है कोक्रोज है तर्माइट्स है उसके लावा प्रेज मैंटिस है और क्रिकेट्स जो है और उसके लावा जो लीक्स है इनके अंदर incomplete metamorphism देखने को मिलती है तो आगे और आने वाले जो इनसेक्ट अपने बात करेंगे उनमें यह दुवारा से डिसकस नहीं करेंगे आप यह ग्रूप याद कर लेते हैं इनसेक्ट का याद करने के आपको जुरूरत ही नहीं पड़ती है दूसरा देखो यह ग्राब बहुत important है अलांकि बिलकुल भी इनसेक्ट नहीं है और उसके बाद इंसेक्ट आना शुरु हो जाता है तो एक ऐसी स्थेज आती है जिस समय प्रपूलेशन संतुलित होती है संतुलित यानि एकियुलिब्रियम होती है देखो जहां बोधन है वहां पर उसको खाने वाला आएगा यानि जहां ह लेकिन कोई इक्किये दुख्ये पेश्ट है संतुलित है कोई प्रोब्लम भी नहीं है किसी तरह का कोई noticeable नुक्सान ही नहीं है याणि आपको नुक्सान दिख रहा है कोई यसा नुक्सान ही नहीं दिख रहा है तो वो population है equilibrium population यहाँ पे आपको कुछ सोचने की जुर्खनी है और इससे नीचे अगर population है तो वो आपको दिखी नहीं रही है ने के बराबर population है कोई की दुखी population है यह हो गई यहाँ समन्वित संक्या अब क्या है दीरे दीरे जैसे जैसे इनकी population बढ़ती जाती है वैसे वैसे नुक्सान दिखना शुरू हो जाता है संतुली संक्या के बाद आपको नुक्सान दिखना शुरू हो जाएगा उसके बाद एक लेवल आता है economic threshold level यानि जिसको अपने बोल देते हैं आर्थिक नुक्सान दहलीज स्तर बोल दिया जाता है इसको सोट में अपने बोलते हैं ETL बोलते हैं सोट में अपने इसको बोलेंगे ETL economic threshold level बोल दिया जाता है अब देखो इसका मतलव क्या है ये लाइन है ETL की अर्थिक नुक्सान स्तर की लाइन है इसका मतलव ये है अब देखो ये कीटों की संग क्या बढ़ रही है, equilibrium population से जैसे जैसे insect बढ़ रहे हैं, वेसे वेसे क्या है, नुकसान बढ़ रहा है, वेसे वेसे अपना नुकसान बढ़ेगा, अब ये नुकसान देखो इतना है, अगर हम economic threshold level से नीचे, अगर हम उस कीट का नियंतरन करना चा आते हैं, तो अगर हम 100 रुपे खर्च करके उसके नियंतरन करने की कोसिस कर रहे हैं, तो वहाँ लाब सिरफ हमें 90 रुपे का ही होगा, यानि कोस्ट जादा लग रही है और benefit क्या होगा, कम होगा, ऐसा देखने को मिल रहा है, कोस्ट है वो तो जादा है और benefit है वो कम है, त आपने नियंतरन करने के लिए जो खर्चा लगाया है, उसकी तुलना से लाब तो कम है, तो तुलना से लाब कम है, तो ऐसे नियंतरन का क्या फाइदा, यहाँ पर भी नियंतरन, लेकिन अगर ETL, आर्थिक नुकसान दहलीज, आर्थिक नुकसान की दहलीज पे पहुंच च और उसके बाद आप क्या करते हो उसके बाद अगर आप कंट्रोल करते हैं तो इसका मतलब है अगर आप 100 रुपे खर्च कर रहे हैं नियंतरन करने के लिए तो आपको बेनिफिट होगा वो 1.500 रुपे का होगा इसका मतलब यह तो काम करना चाहिए क्योंकि यहां तो अपने क तो फाइदा मिल रहा है, तो अब ETL से उपर आपको नियंतरन शुरू करना होता है, ETL से उपर नियंतरन अपने शुरू कर देगी, और उसके बाद जैसे जैसे population बढ़ती जाती है, उसको नियंतरन करने की कोशिस करो, अगर आप नियंतरन प्रभावी तरीके से नहीं कर पात इकोनोमिक इंजरी लेवल बोला जाता है, इसका मतलव है कि यहां पर population इतनी जादा हो गई है कि उसने बहुत बड़ा नुकसान कर दिया है, अब आप से यह population कंट्रोल में आना बहुत मुस्किल है, और यह बहुत सारे पेसे का नुकसान कर चुकी है, तो यहां तक population को तो नहीं देना चीए, इसका मतलव आपको नियंत्रन कहां कर देना चीए, ETL से EIL के बीच में कर देना चीए, तो हमेशा कीटों का जो कंट्रोल है, यानि जो इंसेक्ट का कंट्रोल है, वो हमेशा ETL से लेकर EIL के बीच में किया जाता है, और यहां अपने population को नियंत्रित करके एकोसिस ये की जाती है कि population जो है वो economic threshold level से नीचे रहें, अब किस तरह से पूचा जाता है exam में, इस तरह से पूचा जाएगा कि जो insect है, heat जो है, उनका नियंतर्ण आपको कहां करना चीए, वो ETL से लेकर EIL के बीच में आपको नियंतर्ण करना चीए, population किस से नीचे रहनी च hold level से, आर्थिक डहलीज नुकसान सतर से नीचे population होगी, तब हमें लाब मिलेगा, और कब आर्थिक नुकसान बहुत सारा हो जाता है, और population को control करना मुश्किल हो जाता है, EIL से उपर control करना मुश्किल हो जाता है, तो ये ग्राब बहुत इपोटेंट है, बहुत बार इससे क्योशन पूचा जाता है, तो आपको इस ग्राब को proper ध्यान में रखना है, नेक्स अपने और चीज जो ध्यान रखनी है, वो रखनी है माउथ पार क्योंकि माउथ पार्ट आपको बताएगा कि जो इंसेक्ट है, उसका behavior के सा है, देखो, chaving type जिसमें माउथ पार्ट होता है, पीछे के वीडियो में हमने डिसकस किया था, अब जिसमें chaving type का माउथ पार्ट होगा, वो किस तरह से करेगा, फूट को भाड़ेगा, या काटे बिटल करता है, कट वोरम करता है, केटरपिलर सारे करते हैं, ग्रास होपर करता है, तो ध्यान रखना है, बिटल, केटरपिलर और जो ग्रास होपर है और कट वोरम है, यह सारे के सारे क्या काम करते हैं, जो फूट होता है, उसको काटनी का काम करते हैं, नेक्स अपने ध्या यानि यह सक्दासेप यानि जो भोजन है पोदा है या होस्ट है उससे रस्चूसने का काम करें यह कौन-कौन करेंगा एपिड करेंगा मिली बग करेंगा माइट्स करेंगे स्केल इंसेक्ट करेंगे और वाइट फ्लाइज करेंगे यह सक्दासेप यानि रस्चूसने का काम क करते हैं जैसे त्रिप्स है यह यह दो हमिसा क्या करते हैं जो लिक्विड फूड होता है तो उसको चूशने का काम करेंगे इसमें बटर्फलाई और फ्लाई यह दिए बटर्फलाई का जो लारवा है वह क्या है वो तो cut rick का काम करता है लेकिन ये खुद जो adult है ये क्या काम करते हैं ये जिसे liquid food होता है नेक्टर वगेरा होता है उससे रस्चूशने का काम करते हैं ये आपको यहाँ पर ध्याँ दखना है ठीक है तो ये mouth part अगर आपको पता है तो ये हमें बार-बार नहीं पढ़ना आपको पता होना चाहिए नेक्स्ट अपने बात करते हैं एक-एक insect की crop wise insect की बात करते हैं दखो यहाँ पर यह टेबल बनी हुई है और इस टेबल के अंदर कही सारे पेरामिटर है उन पेरामिटर के हिसाब से ही अपने क्या करेंगे यहाँ पर discuss करेंगे तो सबसे पहले उनका किस तरह का नुकसान देखने को मिलता है और और पी उनके जो कुछ पेरामिटर है उन पे अपने discuss करेंगे यह जो टेबल बनी हुई है इसमें आप देख सकते हो यहाँ पर सबसे पहले insect का नाम दिया हुआ है उसके बाद उसका scientific name दिया हुआ है उसके बाद उसकी family द पर photo भी दे दिया है ताकि आप इसको थोड़ा easily identify कर पाए या फिल्ड पे हो तब भी आपको थोड़ा सा idea हो जाए तो यह diagram इसलिए दिये है या photo इसलिए इनकी ताकि आपका practical जो knowledge वो भी थोड़ा सा enhance हो तो देखिए सबसे पहले अपने सिरियल क्रोप्स में rice की बात करते यानि धान की बात करते हैं तो सबसे पहले चावल के जो कीट है और उसमें पहले जो इनके important यानि जो मुखे कीट है उनकी अगर अपने बात करें तो देखो अब सबसे पहले है थ्रिप्स थ्रिप्स जो है उसका यहाँ पर scientific name के अगर इसका विग्यानिक नाम है 20 । इसका संडीक नम है और फेमिली आपको पता ही होगी। थ्रिपल इडियो होती है। और जो होता है थाइसे नॹ पटीरा होता है, यह थ्रिप्स का ओडर, फेमली और ओडर आप एक बार याद कर लीजे, थ्रिप्स बहुत बार आएगा, एफिड बहुत बार आएगा, ग्रास ओपर बहुत बार आएगा, बॉरर बहुत बार आएगे, माइट्स बहुत बार आएगे, तो बार बार याद करने के बजाए आप एक बारियाद कर लीजिए इसकी जो damaging stage होती है वो होती है निम्फ और adult यानि निम्फ और adult है ये दोनों ही नुकसान पहुंचाने का काम करते हैं infection time की बात करें तो ये nursery से लेकर जो main field होता है वहाँ तक ये नुकसान पहुंचाने का काम करते हैं next मैं बात करो remarks के में कुछ special में अपने बात करें तो इनमें complete metamorphism देखने को मिलता है देखो morphism वाली जो बात है वो अपने अल्रेडी पहले ही कर चुके हैं अपने को यहाँ पर बार बार discuss करने की जुरूरत नहीं है क्योंकि आप group में याद रखोगे तो जादा अच्छे तरीके से आपको याद रहने के chances रहेंगे तो इसमें क्या generally देखने को मिलता है complete metamorphism देखने को मिलता है next अपने बात करें इनका जो एक का एक period होता है वो 3-5 दिन का होता है और complete जो life cycle होती है वो 13 से 19 दिन में पूरी हो जाती है behavior कैसा होते है अपने पीछे बात करी चुके है जो trips है वो मतलो रज सूसने का काम करते इन पे rasping और sucking टाइप का माउफ पार देखने को मिलता है और धान की जो resistant variety है इसके परती परती रोधी जो किसमे है वो है PTB 12, PTB 20, PT 321, H4 यह कुछ इसके परती रोधी किसमे जिन में trips का attack देखने को नहीं मिलता है ATL की बात करे economic thrust hold level यानि जहां से हमें नियंतरन शुरू करना है तो देखो 60 जो trips है पर 12 weight handed swaps in nursery देखो 12 weight handed swaps है nursery के अंदर उनकी अंदर अगर इनकी संक्या 60 से ज्यादा पहुंच जाती है तब हमें इसका नियंतरन शुरू कर देना चीए trips देखने में इस तरह का होता है आप यह साथ साथ में इसका image भी देख सकते हैं next जो दूसरा insect है rice का next है green leaf hopper green leaf hopper के अगर अपने बात करें तो इसका जो scientific name है वो है nephotetics varicens nephotetics varicens उसके लावा nephotetics nigropictus और उसके लावा neptotetics syncytips होता है तो यह कुछ इसकी अलग-अलग species है निग्रोपिक्टस है उसके लावा versicens है उसके लाव सिंस्टिसिप्स है तो यह इसकी कुछ जातिया है इसकी जो family है वो है scissedileadie और जो इसका cool होता है और जो होता है वो hemipatera होता है और इसमें जो damaging stage है वो होती है निफ और adult यानि निफ और adult दोनों ही नुक्सान पहुंचाने का काम करते हैं next अपने बात करें देखो वैसे तो धान की लगानी के साथ ही इनकी leaf ओपर देखने को मिल जाते हैं लेकिन अगस्त के आते आते क्या होते है इनकी संक्या होती है वो बढ़ जाती है और अगर अपने बात करें September अक्टूबर तक की तो इनकी संक्या September अक्टूबर में सबसे ज़्यादा रहती है और अक्टूबर के बाद इनकी संक्या वो कम देखने को मिलती है, और generalize यह क्या करते हैं, मतलव रस सूसने का काम करते हैं, यानि सक्दासे, यानि मतलव किस तरह से नुक्सान पहुंचाते हैं, रस सूस का नुक्सान पहुंचाने का काम करते हैं, Next अपने बात करें, ostrange क्या होती, राइस में तो लगते ही लगते हैं और कोंड़ से मतलो फसलों के अंदर लगते हैं यह जो green leaf हो पर रही है millet यानि बाजरा के अंदर लगता है उसके लावा grasses के अंदर लगता है मैं particular nipotatex जातियों की बात कर रहा हूँ जो rice millet और grasses में लगता है देखो इसके लावा देखो एक जो most important चीज आपको ध्यान रखनी है जो rice to grow virus होता है उसका ये वाहक कीट भी होता है rice to grow virus इसका वाहक कीट है उसके लावा rice yellow dwarf है उसका भी एक वाहक कीट है rice to grow virus और rice yellow dwarf है ये दोनों viral disease है और एक पोदे से दूसरे पोदे में इस virus को पहुंचाने का जो काम करता है, ये green leaf अपर, एक तो ये direct नुक्सान पहुंचाता है, पहुंचाता है फसल को, दूसरा इसका जब से बड़ा जो indirect नुक्सान है, वो कौन सा है, टुंगरो वाइरस को फिलाने का काम करता है, उसके लाँ, rice yellow dark virus है, उसको भी फिलाने का का करता है उसके लिए आपने इसके जीवनकाल की बात करें तो इसका एक पिरिड जो होता है वो 6-7 डेज का होता है लगबग अपने बात करें निम्प जो होता है निम्प का जो टाइम होता है वो होता है निम्प से अडल्ट बनने में लगबग 25 दिन का होता है और अडल्ट होत तो PTB 18, EIL 7301, EIL 7302, EIL 7303, उसके लावा बानी, उसके लावा विक्रा मारका, ये पूरा नाब विक्रा मारका है, उसके लावा ललित और उसके लावा नीदी, ये इसके परती रोधी किसमे है, जिनके अंदर लीफ अपर नहीं देखने को मिलता है, ETL की अगर बात करें, तो जो 25 स्वेप है नर्सरी के अंदर, अगर उनके अंदर population 60 से जादा हो जाती है, तब अपने इसका नीद्रन स्टार्ट कर देना थी, यानि इसका ETL लेवल है, अगर आप ग्रीन लीफ अपर देखना चाहते हैं, तो ये इसका इमेज देख सकते हैं, अगर फिर्ट के कभी आपको देखना पड़े, तो नेक्स्ट जो राइस है, उसका नेक्स्ट राइस का जो अगला इंसेक्ट है, वो है brown plant hopper, देखो brown plant hopper है, इसका अगर अपने scientific name की बात कर रहे हैं, तो इसका scientific name है, निला पारवटा, निला पारवटा, लुगेंस, निला पटेरा, जायर सी बात है, hopper है, उसके अंदर निम्प और अडल्ट दोनों ही नुकसान पहुंचाते हैं, और नुकसान किस तरह से पहुंचाते हैं, यह रस्चुसने का काम करते हैं, सक्दार, यानि रस्चुस के नुकसान पहुंचाते हैं, अगर हम इसके ETL की बात करें, इकोनोमिक थ्रस हर्ड डेवल की, तो आठ से दस अगर संक्या में परतेख हील, जहांपे मतलो पोदा लगा हुए हैं, एक साथ ग्रूप में लगे हुए हैं, वहाँ पर अगर इसकी संक्या आठ से दस मिल जाए, या पिर अपने बात करें, 20 जो मतलो इनकी संक्या मिल जाए परती हिल, अगर मकडी उपस्तित है तो केत में, मकडी उपस्तित है, मकडी इनका प्राकरतिक दुस्मन है, तब तो इनकी संक्या अगर 20 से उपर हैं, और नॉर्मल कंडिशन में अगर 8 से 10 मतलो संक्या इनकी परती हिल देखने को मिलती हैं, और अगर अपने बात करें, अगर एक संक्या बीज तक है तब तक आपको नियंतरन करने की जुरत नहीं है तो आपको नियंतरन कर चाहिए? अब देखो, यह डारेक्ट नुकसान तो पहुंचाता है, पहुंचाता है, इसका इमेज आप देख सकते हो उसके लावा ये क्या करता है कुछ जो डिजीज है उनको एक पोदे से दूसरे पोदे में फिलाने का काम करता है जैसे ग्रैसी स्टंट वाइरस है रैग्ड स्टंट वाइरस है विल्टेड स्टंट वाइरस है तो ये जो तीन डिजीज है उनको एक पोदे से दूसरे पोदे म पिलाने का काम करता है next अपने बात करें कि rice के लाओ और किसमें ये नुक्सान पहुंचाता है sugar cane के अंदर और grasses के अंदर नुक्सान पहुंचाता है और लगबग अपने बात करें तो इसकी जो female होती है वो 200 से 300 एंडे देती है egg का जो समय होता है वो लगबग 6 दिन का होता है निप का सम्या होता है वो 15 दिन का होता है अडल्ट का जो टाइम होता है वो 18 से 20 दिन का होता है तो ये इनकी टोटल लाइफ होती है लगबगी ये मान के चलो कि 35 से 40 दिन के आसपास की इनकी लाइफ होती है अपने बात करें, इसके परती जो resistant variety है, बहुत सारी इसके परती resistant variety है, जैसे अरुन है, उसके लाग करनाट का है, कार्थी का है, क्रिशनावनी है, मेकोन है, अबे है, आशा है, दिव्या है, प्रेथरी, सियो ब्याली, सियो चालिस, पी टीवी किस, जोती, पी टीवी तेतिस, मान्सरोवर, भादर, EIL, सरी, IET है, EIL, IET पचेतर पचेतर, IET 315, MTU 1249, R650, R1820, उसके लाग सरेक्षा, अरविंदर, कार्थिक, उसके लाग भरती दासन, उसके लाग नीला, उदे, सोन साली, वजराम, चित्याना, नागारजन, और चंदाना, यह कुछ इसकी वेराइटी है, जो इसके परतीरोधी होती है, वैसे यहाँ इतनी ज़्यादा परतीरोधी या रसिस्टेंट वेराइटी हो नहीं पूछे जाती है, ज्यादा याद रखने कि आपको जुरूत नहीं है, रस इस रूप से नहीं पूछे जाएगी, लगिन यहाँ पर मैं आपको साथ में मेंसन कर देता हूँ भी, हाँ यह इसके रसिस्टेंट वेराइटी है, नेक्स अपने बात करें, अगला जो राइस का इंसेक्ट है, वो है, वाइट बैक प्लांट हो पर, इसका इमेज देखना है, वो है, डेलफी सिडी, और जो इसका ओर्डर है, वो है, हमी पटेरा, नुक्सान हो पर है, जाइर सी बात है, निम्प और अडल्ट दोनों ही नुक्सान पहुंचाते हैं, इसकी जो होस्ट रेंज राइस के लावा मेज भी है, मिलट भी है, सुगर केन है, ग्रासे है, इ इसके जो रेसिस्टेंट वेराइटी है, वो है, AR-133, IC-2688, टैंगनेर, अमलेबेरो, HKR-10, HKR-124, IET-1616, तो यह इसके लिए कुछ रेसिस्टेंट वेराइटी है, नेक्स्ट जो राइस का अगला जो इंसेक्ट है, वो है, राइस इयर हैड बग, देखो, राइस इयर देखने में, यह इस तरहें का देखने को मिलता है, बग जो होता है, दिखने में इस तरहें का दिखता है, और यह इसमें अपने पीछे बात की थी, इसका जो नेचर होता है, नुकसान पहुंचाने का, वो सकदा सेफ होता है, यानि piercing and sucking type के mouth part होते हैं, जो plant होता है, उसके अपना मतलों यह mouth part होता है, उसको press करता है, पंचर करता है, और उसे रस तूसने का काम करता है, ठीक है, और इसके अंदर जो अपने बात करें, रुपांतरण देखने की बात करें, या morphism की बात करें, तो incomplete metamorphism देखने को मिलता है, अब इसका scientific name की बात करें, तो इसका scientific name है Leptocorica acuta Leptocorica acuta इसका scientific name है इसकी जो family है वो है LDA और जो इसका order होता है वो hemipatera होता है और इसमें जो नुक्सान पहुंचाता है वो neem for adult दोनों ही नुक्सान पहुंचाते हैं ETL की बात करें तो 5 बग पर 300 पेनिकल यानि जो rice में पेनिकल निकलते हैं दाने वाले तो अगर पर पेनिकल लगबग इसकी संक्या हो जाती है तो पर 100 पेनिकल पर इनकी संक्या 5 हो जाती है या पिर अपने बात करें एक बग एक हिल पर हो जाता है flowering stage के अगर अपने बात करें तो और milking stage की अगर अपने बात करें तो 16 बग अगर 100 पेनिकल पर हो जाते हैं या फिर 1 हिल पर 3 बग हो जाते हैं तब अपने इसका नियंतरन कर देना चाहिए flowering stage तक तो 100 पेनिकल पर 5 बग है और 1 हिल पर 1 बग है तब नियंतरन शुरू कर देना चाहिए लेकिन अगर milking stage आ जाती है तो 100 पेनिकल पर अगर 16 बग है और अगर 1 हिल पर 3 बग है तब अपने को नियंतरन स्टार्ट करना चाहिए next अपने बात करें host range की इसके तो यह rice के लावा millets यानि बाजरा को नुकसान पहुंचाता है अपने बात कर चुके incomplete metamorphism होता है सकदा shape यानि रस सूशने का काम करता है और इससे जो yield का नुकसान होता है यानि जो उतपादन में कमी आती है वो 10-40% तक आ जाती है next अपने बात करें इसका जो egg period होता है वो 5-8 दिन का होता है और जो nip का time होता है वो 17-27 दिन का होता है और जो adult होता है वो काफी दिन जीवित रहता है लगवग 30-50 दिन का इसके adult का time होता है अब राइस में अगले insect की अपने बात करें तो millibug अगला जो insect है millibug इसके अंदर भी आपने बग की बात की थी बग के अंदर incomplete metamorphosis होता है और बग जो होते हैं इनका जो nature होता है नुकसान पहुंचाने का वो किस तरह का होता है सक बैसे यानि रस सूशने का काम करते हैं इ ब्रेवी निया निया ब्रेवी निया रही ब्रेवी निया नही इसका scientific नेम है और अगर इसके फेमिली की बात करें तो pseudocidae family है और इसका जो order है वो हमी पटे रहा है अडल्ट और जो नीम पर दोनों ही नुकसान पहुंचाते हैं राइस के अलावा ये ग्रेमिनी जो प्ल एग पिरिड होता है वो एक से दो दिन का होता है निम्प 17 से 34 दिन का होता है और नेक्स अपने बात करें अगला जो राइस का इंसेक्ट है वो है राइस ब्लेक बग ये भी बग है निम्प और अडल्ट दोनों ही नुकसान पहुंचाते हैं और incomplete metamorphism देखने को मिलता है और ये रसूसने का काम करता है इनमें piercing and sucking type के mouth part अपने बात करी चुके हैं और इसका जो scientific name होता है वो होता है scotinifora lurida scotinifora lurida या scotinifora cortata ये इसकी दो जाती हैं देखने को मिलती है और इसकी जो family होती है वो होती है रसूसने का काम करते हैं ETL की अगर अपने बात करें तो tiller जो होते हैं अगर अपने उन पर 10% तक ये नुकसान पहुंचाता है तब अपने को नियंतरन करना चीए या फिर अपने ये कह सकते हैं कि परते खिल पर 5 बग से जादा दीखे तब अपने को नियंतरन स्थार्ट क कुछ में एडल्ट भी पहुंचा जाते हैं लेकिन मैंनी केटरपिलिया नी लार्वा और येलो स्टेम बोर रहा है इसका साइंटिफिक नेम है स्केरफ हो गया इंसर्टूलस और इसकी जो फैमिली है वो है पाइरू स्टेडी और इसका जो ओर्डर होता है वो लिप्ड़ो पहुंचा देता है पोदे के जो सौप्ट भाग होते हैं बेनली स्टेम को स्टेम है उसको क्या करता है ये खाने का काम करता है यानि इसका जो माउथ पार्ट होता है वो किस तरह का होता है चेविंग टाइप का माउथ पार्ट होता है काटने का काम करता है इसके जो रसिस् सब्सक्राइब करें तो अगर अपने बात करें कि दो एग मासेश पर मिटर स्केर पर अगर आपको देखने को मिलें या फिर 10% डेड हाट है वो वेजिटेटिव स्टेज पर देखने को मिले तो आपको इसका कंट्रोल स्टार्ट कर देना चाहिए अगर अपने फ्लावरी स्टेज पर बात करें तो 2% वाइट एर देखने को मिलते हैं तब अपने क्या कर देना चाहिए इसका कंट्रोल स्टार्ट कर देना चाहिए इन्सेक्ट देखना चाहते हो तो आप यह इसका अडल्ट और इसकी जो केटरफिलर वो दोनों देख सकते हैं यह यहां पर केटरफिलर है और यह यहां पर इसका अडल्ट है नेक्स अपने बात करें अगला जो इंसेक्ट है वो है अपने गाल मिट इसका जो साइन्टिफिक नेम है या अपने बात करें जो लोजिकल नेम है वो है औरिसोलिया और आइजी और इसके जो फैमिली है वो है सिस्इडूमाई डियЭई है और इसके जो और्डर है वो है care जनरली अपने जो मिच है अगर उसके नुक्सान की बात करें तो ये क्या करता है प्लांट जो पार्ट होता है उनको खाने का काम करता है देखिए इसके लिए जो रसिस्टेंट वेराइटी है वो है MDU3, साकेत, विकरम, सुरेखा, IR-36, ककेटिया, धानया, लक्ष्मि, पालगुना, कुंती, समलाई, आसा, उसके लाए राजेंदरा, उसके लाए सरकेशा, और उसके लाए एरा मुलेलू यह साउथ की वराइटी है, काव्या, और गुला, और R-650-1820, यह कुछ इसके असिस्टेंट वराइटी है, ठीक है और अगर इसका इंसेक्ट का आप इमेज देखना चाहते हैं, तो यह इमेज देख सकते हो, और 10% जब क्रॉप्स के अंदर सिल्वर सूर्ट देखने को मिलें, तब अपने इसका कंट्रोल करना चाहिए, यह इसका कंट्रोल है, वो स्टार्ट कर देना चाहिए नेक्स अपने बात करें, अगला जो इंसेक्ट हो है, स्वार्मिंग केटरपिलर, स्वार्मिंग जो केटरपिलर है, अपने इसके साइंटिफिक नेम की बात करें, तो स्पोडोपटेरा, मूरिटिया है, स्पोडोपटेरा, मूरिटिया है, और इसकी जो फेमली है, वो है न और नुकसान जो पहुंचाता है, वो मेगट पहुंचाता है, ठीक है, और अपने बात करें, जो सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाने का जो टाइम है इसका वो जुलाई से सप्टेम्बर है, यानि इसका जो पीक पिरिड है, राइस के लिए मेज, यानि मक्का, जवार, गयों, वीट, बारले, यानि जो और गन्ना को भी नुकसान पहुंचाता है, इल्ड में ये 10 से 20 परसेंट तक नुकसान कर देता है, ठीक है, इसका जो माउथ पार्ट होता है, वो ही चेविंग टाइप का माउथ पार्ट होता है, यानि का आटने का काम करता है, ये इसका अ आरवा स्टेज जो नुकसान पहुंचाती है, पहले अपने इसके साइंटिफिक नेम की बात करें, तो साइंटिफिक नेम होता है, इसका सेना फिला क्रोसिस, मेडानेलिसिस, यानि मेडिनालिसिस, ये इसका साइंटिफिक नेम है, और इसके जो फेमली है, वो हती है, पारल विला है वो इसके जराइस के लावा धान के लावा ग्रासेज में भी नुक्सान पहुंचाता है पूरा इसका जो जीवनकाल है वो 25 से 35 दिन का है और इसकी जो एसिस्टेंट वेराइटी है वो है टी-N-A-U-L-F-R आगर ETL की बात करें तो 10 परसेंट अगर वेजिटेटिव स्टेज पर लीव का नुक्सान हो जाता है तब अपने कंट्रॉल करना चाही और अगर अपने बात करें प्लेग लीव जो बाती है उस समय अगर 5 परसेंट डेमेज हो जाता है तब अपने इसका कंट्रॉल चीज मैं आपको बताना पूराइब विष्टाने चीज में आपको बताना भूल गया कहीं पर भी जो मीज आता है जैसे गाल मीज था तो इनमें complete metamorphism देखने को मिलता है और जनरली इनकी जो सबसे ज़्यादा नुक्सान पहुंचेराली स्टेज होती है वो लार्वा स्टेज होती है और यह मतलो इनमें चैविंग टाइप के mouth parts देखने को मिलते हैं तो यह जो मीज है यह ध्यान रखना डिप्टेरा का होता है बहुत चोटे-चोटे इनसेक्ट होते हैं इसे bright से color के होते हैं बहुत चोटे साइज के होते हैं माइनर साइज के होते हैं बलकुल इसका scientific नेम है और इसकी जो family है वो है पाइडिस्ट्रडी और इसका जो ओडर है वो लिप्डव पतेरा डेमेजिंग स्टेज है वो caterpillar है हना लिप्डोपटेरा में दिकांस जो डेमेजिंग स्टेज लारवा या caterpillar होता है इसके जो टोटल लाइफ होती है वो उन्हीं से सेंटेज दिनकी होती है और यह प्लांट को मतलों खाने का काम करते हैं चेविंग टाइप के इंसेक्ट होते है और इसका जो साइटिपिक नाम है वो है फिलपॉपीडस permit स्टेज निस्का सइंटिफिक नेम है और इसके जो फेमिली है वो है एसपरेडियए और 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 है वो लिप्डुपटेरा घैमेजिंग स्टेज वह लारवा है राइस के लाज बैस्टीन में भी नुक्सान पहुँचाता है ये इसका अडल्ट है और ये इसका यहां पर लारवा को देखने को मिल सकता है के तरकिलर देखने को मिलता है नेक्ट अपने बात करें अगला जो मेजर इंसेक्ट है वो है स्पाइनै बिटल या राइस इसपा ladoते है तो जनरली किरूँ बिटल में चैविंग टाइप के माउथ पार्ट होते हैं और बिटल जो होते हैं इनमें भी complete metamorphism देखने को मिलता है बिटल जो होते हैं वो coliopatera के होते हैं और इनके जो लारवा होता है उसको अपने गरब बोल दिया जाता है और इसका जो scientific name है rice spa या spenny beetle जो है इसका decledispa army jera decledispa army jera होता है और इसकी जो family होती है वो होती है chrysomy lady chrysomy lady और जो इसका order होता है coliopatera damaging stage होती है वो grab and adult होता है इसका एक पिरिट चार से पान दिन का लारवा पिरिट सार से बारा दिन का pupa पिरिट तीन से पान दिन का और एक साल में लगबग इसकी 6 generation पूरी हो जाती है और इसका जो adult का आप diagram देखना चाहते हैं तो यह इस तरह का beetle देखने को मिलता है chaving type के mouth part होते हैं खाने का काम करता है सिधा biting का काम करता है next अपने बात करें overall maggot देखो यह diptera का होता है और जो diptera के होते हैं उनके जो larva होता है उसको अपने maggot पोल दिया जाता है और इसका जो scientific name है वो hydrilla sasaki होता है hydrilla sasaki इसका scientific name है इसकी जो family है वो है यह फिर डिएडी और इसका जो नियंतरन किया जाता है वो 25% यह जब पतियों में नुक्सान पहुंचा देता है तब अपने नियंतरन करते हैं यह इसका adult देख सकते हैं और यह इसका maggot देख सकते हैं maggot यानि इसमें पेर नहीं होते हैं caterpillar में बहुत सारे पेर होते हैं गर्ब में थोड़े कम होते हैं नेक्स अपने बात करें अगला जो इंसेक्ट है वो है राइस होर्नेट केटरपिलर केटरपिलर आ गया लेपडोपटेरा का है जाईर सी बात है मेलेंटिस इसका जो लोजीकल नेम है इसकी जो फेमली है वो है स्टेरेडी जो ओर्डर है वो लिपडोपटेरा नुक्सान इसकी केटरपिलर यानि लार्वा स्टेज पहुंचाती है ये धान के साथ-साथ मिलिट को यानि बाजरा को भी नुक्सान पहुंचाता है ये आप देख सकते हो इसमें ये थोड़ा सा पास बाज़र भी आपके आपके सत्रावार के साथ-सक्ष कर लिये है तो यहां पे देखो एंटमोलोजी थोड़ा सा तफ पढ़ता है क्योंकि इसके साइंटिफिक नेम और फैमिली है ओडर है वो याद रखने में तो कोई ज्यादा दिक्कत नहीं आती जैसे अपने ग्रूप के हिसाब से याद कर लेते हैं के अंदर आते हैं उसके राव जैसे अपने बिटल पढ़ते हैं बोरर पढ़ते हैं कौण-कौण से ग्रूप में इनको रखा जाता है तो आप इनको देखो एक साथ याद कर सकते हो जैसे मेगत है वो डिपतेरा में आ जाते हैं कैटरपीलर है वो लेपटबटबटबटबटब्टबटबटबटबटबटब रेड स्पोर्टेड बग जिसको बोल दिया जाता है बग होते हैं उनमें पिर्सिंग एंड सकिंग टाइप के माउथ पार्ट होते हैं यानि सक्दा से प्रस्चूशने का काम करते हैं मॉर्फिजम की बात करें तो इनकंप्लीट मेटामॉर्फिजम होती है जनरली बग के साइंटिफिक नेम है वो है मैंनेडिया हिस्टीरियो मैंनेडिया हिस्टीरियो इसका साइंटिफिक नेम है और इसकी जो फैमली है वो है पेंटा टो मीडिये और इसका जो ऑर्डर है वो है मीपटेरा बग में सभी में जो ऑर्डर होता है वो है मीपटेरा होता है नेक्स अ इसका साइंटिफिक नेम है इसकी जो फैमिली है वो है पेंटा टॉमीडियी और हीमिपटेरा है नीम और अडर्ट नुकसान पहुंचाते हैं अपने बात करी चुके हैं सक्दार से यानि रजसूषने का काम करते हैं पिर्सिंग और सकिंग टाइप के माउथ पार्ट होते हैं इनकंप्लीट मेटामॉर्फिजम देखने को मिलता है लाइफ कोई नहीं पूछने वाला कितने टाइम तक क्योंकि माउथ इंसेक्ट है नेक्स अपने बात करें वाइट राइस लीफ होपर लीफ होपर भी हीमिपटेरा के अंदर ही आते हैं यह भी रस्चूषने का ही काम क करते हैं इनके अंदर भी पीरसिंग और सउकिंग डाइब के माउथ पास देखने को मिलते हैं और इसका स्चायने नहीं हो हैं वौ है कोफाना न स्पेक्ट्र नेहिक नेम है और इसकी जो फैमली है वो है CKD-Li-A-D और इसका जो order है वो है Mipatera, damaging stand name for adult है, उसके बाद अप ये diagram साथ में आप देख सकते हैं, image जो दिये हैं, image जो है वो साथ में दिये हैं, ताकि आप इसको देखते रहे हैं, next है blue rice leaf hoppers, ये भी leaf hopper है, देख सकते हैं, generally वो ही family है इसका, और वो ही इसका order है, damaging stage भी वो ही है, और इसकी image है वो आप देख सकते हैं, अगर आप थोड़ा असा जैसे pre-pigy जैसे exam है, उनका या BHU की त्यारी करते हैं, तो आपको minor insect भी ध्यान में रखने पड़ेंगे, bank जैसे अगर exam की त्यारी करते हैं, तब आपको इतना ज़्यादा कुछ, मतलो, entomology पर ज्यादा ध्यान देने की जूरत नहीं, मोटे मोटे, जो major major insect है, उन पर ही ध्यान देना होता है, नेक्स्ट अपने बात करें, जिग जेक strip leaf hopper, इसलिए बोला जाता है, यह इस तरह का है, इसलिए जिग जेक pattern इस पर देखने को मिलता है, रसीलिया, ड्रोसीलस इसका scientific name ह होता है, family walkie, order walkie, damaging stage walkie, incomplete metamorphism आपको देखने को मिलें, dimpore adult है, वो नुक्सान पहुंचाएंगे, फिक है सक्दा से प्रस्चो सेंगे, नेक्स्ट ग्रास ओपर, देखो जो ग्रास ओपर होते हैं, उन में चैविंग टाइप के mouth part होते हैं, और इसका जो scientific name है, वो है, हीरो glyph ग्लाइपस बेनियान, हीरो glyphus बेनियान इसका नाम है, और इसकी जो family है, वो है, एक्रिडिएडी, और इसका जो order है, वो है, orthopatera, और इसकी जो damaging stage होती है, वो nymph and adult, जिसमें नीफ लग गया, उसको ध्यान रखना, वो incomplete metamorphism वाला होता है, इसमें चैविंग एंड कटिंग टाइप का mouth part होता है, और इसका नीफ जो period होता है, वो काफी लंबा होता है, अडाई से, लगवग साड़े-तीन महने का, और सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है, नेक्स अपने बात करें, नीफ की बात करें, टोटल जो इसकी life cycle होता है, नेक्स आ सोड होरनेट ग् अगस और सेप्टेंबर में पहुंचाता है, यह आप इसका image देख सकते हो, और grass ओपर जो simple था, इसकी भी image देख सकते हो, नेक्स अपने बात करें, blue beetle, colioptera के होते हैं, इसका scientific name है, L.A.T.C.A, C.N.E.A, और इसकी जो family है, वो है, chrysomyelody, और इसका जो order होता है, वो colioptera, बिटल सारे colioptera के अंदरी आते हैं, वीवल भी colioptera के अंदरी आते हैं, नेक्स है, rice root weevil, rice root weevil है, इसकी दो तरहें के rice root weevil का नुक्सान आपको देखने को मिलता है, एक तो है, ekonocinemas, origi, और दूसरा hydronomidas, molitoral, और इसकी जो family होती है, वो होती है, crucholliniodi, और जो order होता है, वो colioptera, और इसकी जो grub होती है, वो नुक्सान पहुंचाती है, mainly, और इसकी जो grub, यानि larva का time होता है, वो 11 वहीने का होता है, यानि चब्से जो लंबी stage होती है, वो इसमें larva की stage होती है, next अपने बात करें, अगला जो seguinte है, वो है, rice root grub, rice rootcak और जो डेमेजिंग स्टेज है वो गरब है यह देख सकते हैं और जिसमें गरब लिखा होता है वो जनरली कोली पटेरा सही बिलोंग करते हैं इंसेक्ट के नाम जैसे राइस रूट गरब यह मैं एक सिंपल आपको ट्रिक बता रहा हूं जिससे आप यात रख सकते हो तो यह राइस के मेंजर और माईनर इंसेक्ट अपने कंपलीट होती है आपने बात करते हैं अगली जो सीरियल क्रोप है सौरगम में सबसे पहले अपने major insect की बात करें तो major insect में आता है इसका साइंटेफिक नेम है तो इसका scientific name है एथरीगोना स्कौाटा एथरीगोना सोकाटा इसका scientific name है इसकी जो फेमली है वो है मुसेडी और जो ओर्डर है वो डिप्टेरा और जो डेमेजिंग स्टेज है वो है मेगट ठीक है ज़्यादा तर इसका जो नुकसान है खरीब से ज़्यादा summer में देखने को मिलता है एंज गेंज जफे समर में राइस क्या स्वरगम है वह summer में ग्रोग किया जाता है तो उस समय मतलों गर्मी के टाइम सबसे ज्यादा नुक्सान देखने को मिलता है अलांकि क्रीब की फसल वर्षा कालीन फसल में 20 का नुक्सान होता है लेकिन इससे ज्यादा समर क्रोप ग्रिसम लीतु की फसल में ज्यादा देखने को मिलता है इसके लाए यह मक्का में भी कु मलदानदी उसके लावा आगारी M351, स्वाती SPV 401, IS 18551, IS 556, IS 525, IS 573, उसके लावा ICSV 700, ICSV 705, फुले यसोदा, CSH 7, CSH 8 ये इसके परती रोदीगिस में जिनके अंदर ये नहीं लगता है चर्वर्गम सूटफलाई है, इसके जो अडल्ट है, वो इस तरह का देखने को मिलता है और इसका जो मेगट यानि वो लट होता है, बिना फेर की लट होती है नेक्स अपने बात करें, स्टेम बोरर, ये भी एक इसका मुक्षे कीट है इसका जो scientific name होता है वो होता है चिलो पार्टिलुस चिलो पार्टिलुस इसका scientific name होता है और इसकी जो family होती है वो होती है लिप्डो पटेरा के होते हैं इनकी लार्वा स्टेज नुकसान पहुंचाती है लार्वा बोले तो कैटर फिलर्डर ये देख सकते हो इसका ये लार्वा है और ये यहाँ पर अडल्ट है ये जुवार के लावा मक्का को गन्ना को बाजरा को अच्छा-कासा नुक्सान पहुँचाता है। उसके लाइट राइस को भी नुक्सान पहुँचाता है। और इसकी जो टोटल लाइप साइकल होती है वो तीस से चालिश दिन की होती है इपोर्टेंट है पहले एकजाम में पुछा गया है तो यह भी यहां पर ध्यान रखना और इसकी जो रेसिस्टेंट वेराइटी होती है वो चालिश नुक्सान पहुंचाता ही इसका साइंटिफिक नेम होता है सेसेयमिया इंफेरेंस और इसके जो फैंली होती है वो नॉक्टुड यही और जो ओर्डर होता है वो लिपड़ोपटेरा बोरर का लिपड़ोपटेरा ही होता है लारवा वस्ता यानि केटरपिलर नुक्सान पहुंचाता है यह इसका लारवा आप देख सकते हो यह इसका अडल्ट देख सकते हो और यह इसका नुक्सान देख सकते जुआर के अलावा ये मक्का में, धान में, गयों में, सुगर केन में, बाजरा में, रागी में, जो के अंदर और ग्रासस के अंदर नुक्सान पहुंचाता है लाइप साइकल अगर अपने बात करें, तो 45-45 दिन की होती है, और एक साल में ये 4-6 जनरेशन है, वो पूरी करनेता है अगला जो इंसेक्ट हो है, सूट बग और इसका जो साइन्टिफिक नेम होता है, वो होता है, पेरिग्रिनस, मैडिस होता है और इसकी जो फेमली होती है, वो होती है, डेल्फिस एडी, जो ओर्डर होता है, वो हैमी पटेरा इसमें अडल्ट और निम्प दोनों ही नुकसान पहुंचाते हैं, और इनकंप्लीट मेटामोर्फिजम होती है, रस सूषने का काम करते हैं, क्योंकि इनके अंदर जो माउथ पार्ट होते हैं, पिरसिंग एंड साइकिंग टाइप के माउथ पार्ट होते हैं ज्वार के लाई ये मक्का, धान और बाजरा को भी नुकसान पहुंचाता है, टोटल जो इसकी लाइफ साइकल होती है, वो 18 स 31 दिन की होती है, अगर आप इसके अडल्ट का इमेज देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं, ये सूट बग का इमेज है, नेक्स्ट मैं बा जो ओडर होता है, वो हैमी पटेरा, बग है, दोनों ही नुकसान पहुंचाते हैं सकदा से, बग में इनकंप्लीट मेटामोर्फिजम होता है, माउथ पार्ट की बात करें, तो पिर्सिंग एड सकिंग टाइफ का होता है, ये जवार के लावा जो नुकसान है, मक्का को पहुंचाता है, गन्ना को भी पहुंचाता है, और ज्यादा तर ये मिल्किंग स्टेज उस पर नुकसान पहुंचाता है, आप देख सकते हैं, ये इंसेक्ट, स्मॉल साइज का इंसेक्ट होता है, परतेक, ये परतेक जो अपने बुटा होता है, उस पर अगर इसकी संक्या और अगर अपने इसके scientific name की बात करें तो इसका scientific name है कॉंटेरिनिया सोर्गी कोला होता है और इसकी जो family होती है वो होती है कैसी डूमी एडी होती है और जो order होता है वो diptera होता है maggot stage इसकी नुक्सान पहुंचाती complete metamorphism होता है मतलब cheving type के mouth part इसमें देखने को मिलता है और ज्यादा तर सोर्गम या उसकी जंगली जातियों में नुक्सान पहुंचाता है और इसकी जो generation है वो 14-16 दिन में पूरी हो जाती है और अपने बात करें इसके resistant variety की तो DJ 651 है आप देख सकते हो यह चोटा इंचेक्ट होता है बिल्कुल यह नेक्स अपने बात करें अगला जो मेजर इंसेक्ट है वो है मिलाना फिस स्केरी यह दो मेंली प्लांट लीक देखने को मिलते हैं एफिडी जो फेमली है उसे बिलोंग करते है एफिडी हमी पटेरा में आता है अडल्ट है वो मतलब रस सूसने का काम करता है उसके लाव आपने बात करें तो जो होस्ट रेंज है वो इसकी सोर्गम के ल लावगी को भी नुकसान पहुझाता है इसके लाओ एक जो सबसे बड़ा नुकसान यह करता है और इसकी जो लाइफ सक्लर है वह साध्य पांस साथ दिन की होती है घर्मियों में अगर ठंड़े दिन है तो यह जो लाइफ सक्क 930 दिन की हो सकती है यह देख सकते हैं इस ब्रांच पर बहुत सारे अफिड लगे हैं नेक्स अपने माइनर इंसेक्ट की बात करें तो थोड़ा जल्दी-जल्दी बात कर लेते हैं यह हैं यह लिपड़ोप्टेरा कही होते हैं लारवा स्टेज नुकसान पहुंचाती है इनकी और देखो इसका जो नुकसान है वो मक्का में भी होता है लाइप साइकल तरही से चोइस दिन की होती है बाकि साइन्टिफिक नेम फैमली और ओडर आप देख लेना माइनर इंचक्ट है नेक्स तक ग्राम केटरपिलर बहुत सारी फसलों में लगता है पलसेज में तो मुक्य है उसके लाव कोड हमती उसमें आपने लट देखी होगी इसका केटरपिलर देखा होगा इसकी होस्ट बहुत लंभी को लुप के अंदर जुवार की अंदर सोया बीन के अंदर पी एंदर सेफलावर चिली गाणि टॉमेट लिस टॉमेयटको तो और इसका scientific name है Doilychorysum Indicus बाग इसकी जो family है वो है Pentatomedia और बग अपने पहले पढ़ी चुके है है Hemipatera में आते हैं Stink बग नाजारा विरडूला इसका scientific name है family semi है order semi है नेक्स अपने बात करें मिरीड बग इसका scientific name है स्रिनोटेडियस पैलेडी फेरर और इसकी जो family और मिरीडी है और order semi है Hemipatera नुक्सान भी semi stage पहुंचाती है निमपेंड अडल्ट साथ साथ में आप इनकी इमेज भी देख सकते हैं उसके लिए मैं बात करूं तो उसलाग katerpillar katerpillar है तो लेप्टोपतेरा का है इसका scientific name है तोसिया एपिरिनीस और इसकी जो family है वो है और जो ओडर है वो लिप्डोपटेरा, अडल्ट है वो भी नुक्सान पहुंचाता है, लार्वा है वो भी नुक्सान पहुंचाता है, तो अडल्ट है वो इसमें ज़्यादा अटेक करता है और डीफॉलिएशन कर देता है, आप इसका ये अडल्ट तेक सकते हो, नेक्स्ट ह प्रीप लोला होता हुए यह पिलिप्टप्टी रहा को था है लार्वा स्टेज़ लट ओती है वही नुपसान पहुंचाती है के टरपीलर यान और इसकी जो पैमली होती है वो पारलीडी होती है और इसका सांटिफिक नेम है मार्सीमिया ट्रापीजिलियस्ट अपने बात कर इस जो मोनोटर होता है जैसे मौनोलेपता सिंगनाटा भी देखने को मिलता है उसके ऐलावा क्राइपोर्टी सेफिलस स्केटलीडती देखने को मिलता इसकी घी से फैमिली होती है और और जो वो कोलियोपटेरा होता है बिटल का जो ओडर होता है वो कोलियोपटेरा ही होता है माउथ पार्ट आपको बताएं यह किस तरह का होता है चैवी टाइप का होता है और जो मॉर्फिजम देखने को मिलता है वो कम्प्लीट मेटामॉर्फिजम देखने को मिलता है और डेमेजिं जुआर है ग्रीन ग्राम मूंग है तिल है बाजरा है उसके लावा नाइगर है बाजरा है ग्राउंड नेट मूंपली है सन है केस्टर है कोटन है यह और इसके 100 मिटर में 8 से ज्यादा अंडे देखने को मिलते हैं तब अपने इसका नियंदन शुरू कर देना चाहिए और रा राजस्तान में यह काफी नुक्सान पहुंचाता है और जो पलसेज होती है उसरी पलसेज के लेग्यूम जो होती है उनमें सबसे ज्यादा ग्राउंड नट को यह नुक्सान पहुंचाता है राजस्तान में और इसका जो साइंटिफिक नेम है वह आप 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 केटरपिलर स्टेज नुकसान पहुंचाती है आप देख सकते हो इसके हेर थोड़ी रेड कलर की होते हैं इसलिए इसको रेड हैरी केटरपिलर बोल दिये जाता है उसके लावा और इंसेक्ट की बात करूं तो सेमी लूपर है इसका साइंटिफिक नेम होता है यूबिलीमा सि में नुकसान पहुंचाता है इर हैड पर तेक मतलो जो भूटा है उस पर दो से ज़्यादा संक्या में देखने को मिले केटरपिलर तो अपने इसका नियंतन शुरू कर देना चाहिए यह अपने बात करें पर्टिकुलर एस विवल जो होते हैं इसका जो साइंटिफिक नेम है मायलोmäßigरस मेकुलोसट और मायलो सिरसर डिस 1955 शूतिफू क्या जाती है इसकि पर आइस के जो फैमिली है वो कॉलिय कॉलिय पते रहा और अगर अपने बात करें तो गरब है वो्ह तो नुखसान पहुंचाती है और अडल्ट जो होता है वह ठुलिएज-घटियां होती है, उनको नुक्सान पहुंचाता है बाजरा में, मक्का में, जुआर में सभी दलनी में, लेग्यूम फसलों में, जैसे ग्राउन नट है, कोटन में, कपास में और ग्वावा में, कही बार आएगा यह, एस वीवल बोल देते हैं, अपने इसको यह नुक्सान पहुंचाता है, कही जाती हैं इसके, नेक्स अपने बात करें, विंग्लेस ग्रास ओपर, इसकी भी होस्ट रेंज काफी लंबी है, इसका नीम्प है, वो भी नुक्सान पहुंचाता है, और अडल्ट है, वो भी नुक्सान पहुंचाता है, ठीक है, नीम्प होता है, वो ग्रोविंग स्टेज पे, इनिशल स्टेज पे नुक्सान पहुंचाता है, और जो अडल्ट और जो फेमली है वो है एक्रेडियेडी और नीम और अडल्ट इसके दोनों ही नुकसान पहुंचाते हैं आगे कई क्रॉप्स में आएगा तो आज की अपने इस वीडियो के अंदर अपने डिसकस किया है राइस और सौर्गम के जो इंसेक्ट है यहां थोड़ा अपने को बार बार रिपीट होते रहने हैं पर नेक्स्ट क्रॉप्स के अंदर जो बच्वी सीरियल क्रॉप्स है और सीड क्रॉप्स है उन पर अपने डिसकस करेंगे थैंक यू